आपके साथ शेयर करने जा रहा है आलू मटर का लीटी जो बनाना बहुत ही असाना है और खाने में बहुत ही मज़दार लगता है और ज्यादा तेल भी नहीं लगता है जटपर बनके तयार भी हो जाता है इसे पानी से ग्वायल करते हैं उसके बाद थोड़ा सा तेल में इसे अलका फ्राई कर लेते हैं तो चलिए आज मैं आप लोग के साथ सेयर करने जा रही हूं आलू मटर का लीटी जो बनाना बहुत असान है और खाने में बहुत मज़दार लगता है तो देर ना करते हुए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं यहां गाइस पे हमें एक मोटे तल बड़े-बड़े प्याज इसको हम पतले-पतले पीसेस में कट कर लिये हैं गोल्डेन कलर आने तक हम ढून लेंगे यहां हमारा प्याज हलका हलका भून चुका अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी हरा मटर ताकि हमारा मटर भी अच्छे से भून जाए और पक जाए इसमें इसे हम मिक्स करेंगे यहां इसके साथ मटर को भूनते हुए दो मिनेट हो चुका यहां हमारा मटर अच्छे से भून चुका है अब इसमें हम कुछ मसाले आइड करेंगे अधी चमच नमक डालेंगे नमक आप अपने स्वधानुसा डालिएगा अधी छोटी चमच हल्दी पाउडर अधी छोटी चमच लाल मिर्ज पाउडर और अधी छोटी चमच कस्मेरी लाल मिर्ज अधी छोटी चमच धनिया पाउडर एक छोटी चमच भूना हुआ जीरा पाउडर अधी छोटी चमच काली मिर्ज पाउडर और एक छोटी चमच गराम मसाला अब सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे पंचे अलू बाल करके हम इसे अच्छे से मिक्स करके रख लिये थे अब इसमें इसको डालेंगे और सबको अच्छे से मिक्स करेंगे यहां हमारा सभी मसाले माटर और अलू अच्छे से भून चुके देखिए बहुत अच्छा से भून चुका है एकदम कड़ाई छोड़ दिया है अब गाइस का फ्लेम हम आफ करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे तब तक हम आटा लगा लेते हैं की आयां हमारा फिरिंग्स अच्छे से ठंडा हो ठूका है अम इसमें हम थोड़ा सा धनिया क पति डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे यहां माटे अच्छे सेसान लिए हैं देखिए जैसे रोटी चपाती का डू लगाते हैं वैसे ही इसका डू लगाएंगे एक दम नरम सा थोड़ा सा सुखा हाटा लेंगे अब इसका हम छोटे-छोटे लोई बनाएंगे और इसे ऐसे करके हम दबा दबा करके कड़ोरी की जैसे बनाएंगे और इसमें तयार किया हुआ एस्टाफिंग्स डालेंगे आइसे अंगुठा से दवाते हुए इसको हम इसे गोल गोल घुमा घुमा करके कवर कर लेंगे देखिए एक्स्टाइटा हम निकाल देंगे देखिए कितना अचासे हम भरके रेडी कर लिए अब इसे एक प्लेट में निकालेंगे इसी तरह हम दूसरा भी बहर करके आपको बता दे रहें यहां एक कूकर में हम आधा लीटर पानी लिए हैं यहां हमारा पानी उबल रहा है अब एक करके हम इसको डालेंगे अब किनारे से कर्ची लगाके एकदम आराम से इसे हम हलका से एक बार ऐसे चला देंगे ताकि नीचे चिपके नहीं क्योंकि तेलोगर हम इसमें कुछ नहीं डाले हैं अच्छे से एक उबालाने तक इसे हम पकाएंगे यहां सभी लिटी हमरा अच्छे से फूल चुका है देखिए कितना बड़ा बड़ा हो चुका है और एकदम उपर आ चुका है देख रहे हैं एक हम आपको पास से दिखाते हैं देखिए अब एक छनाटे से हम सब को निकाल लेंगे ताकि इसका पानी निकल जाए इसी तरह हम सबी लीटी को चान लेंगे इतो ऐसे भी खाने के लिए रेडी हो चुका है लेकिन इसे और टेस्टी बनाने के लिए एक कढ़ाई में हम 4-5 तेवल स्पून तेल रखे हैं इसको हम इसमें डालेंगे अब इसे हम पलट लेंगे ये कलर कितना अच्छा चुका अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे इसे हमारा अलू मटर क लिटी बन के तयार हो चुका देख रहा है कितना मस्त देख रहा है खाने में भी उतना ही मज़दार लगता है और एकदम फुली-फुली कचारी के तरह ही लीटी दीखता है एक आपको तोड़ करके बताते हैं कितनी फुली-फुली लीटी बना है हमारा देखिए वाओ सच में खाने में तो मज़ा ही आ जाएगा हम इसे दही और आचार के साथ सर्व किये हैं क्योंकि आलू वाली लीटी हमेशा दही और आचार के साथ ही खाये जाता है बहुत अच्छा लगता है खाने में यदि आप लोग को हमारे वीडियो पसंद आए तो आप इसे पनाए है वे प्लीज सब्सक्राइब करें